नमस्कार दोस्तों, गुड इवनिंग, सलाम, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। आप सब लोगों का स्वागत है हमारे YouTube channel Ashoka nursing and medical academy में। मैं आपका अपना ashok baniwal फिर से हाजिर एक नए वीडियो के साथ, नए जोश के साथ। तो पिछले वीडियो जो आपने देखा लैला मजनू हीरो रांझा medical science के, आप लोगों ने बहुत अच्छा प्यार दिया। इसके साथ एक और ट्रिकी वीडियो के साथ आज हम पढ़ेंगे जो हमारे medical science में है। हमारे medical science में किस कितने हावर्स का इंपॉर्टेंस पढ़ेंगे, 72 hrs का इम्पोर्टेंस, कि हमारे medical science में 72 hrs का इम्पोर्टेंस बहुत ज़्यादा रहता है। बहुत से ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं किसके बारे में, इस 72 hrs के बारे में। तो आओ 72 hrs के पहले इम्पोर्टेंस के बारे में हम समझते हैं। तो पहला 72 hrs का इम्पोर्टेंस देखो, आप लोग पढ़ते हो एक डिजीज़ के बारे में जिसका नाम क्या है, टीबी। जो ये टीबी का, आपको मैं टीबी के बारे में दो वर्ड बोलना चाहूँगा कि टीबी कितने वर्ड की कहानी है, दो वर्ड की कहानी है। तो टीबी दो वर्ड की कहानी है। यदि टीबी में किसी को क्या हो जाए, खांसी हो जाए, कफ हो जाए, तो कितने वीक की कहानी है, दो वीक की कहानी है। और कफ हो जाए तो इसका डायग्नोसिस करवाएं, तो इसका डायग्नोसिस क्या होता है, स्पुटम कल्चर। तो कितने स्पुटम स्मीयर की कहानी है, दो स्पुटम स्मीयर की कहानी है। एंड टीबी का जो इंक्यूबेशन पीरियड होता है, ये इंक्यूबेशन पीरियड कितने महीने की कहानी होती है, कि सर दो महीने की कहानी होती है। तो सर जब जब टीबी याद आएगा कौन सा वर्ड याद आना चाहिए, कि सर जब जब टीबी याद आएगा हमें दो वर्ड याद आएंगे कि कफ दो वीक से ज़्यादा होता है, स्पुटम कल्चर डायग्नोसिस के लिए कितने करवाएंगे, दो करवाएंगे, एंड इसका इंक्यूबेशन पीरियड भी कितना होता महीने, दो महीने होते हैं। एंड इसी टीबी के स्क्रीनिंग के लिए, टीबी के किसके लिए, स्क्रीनिंग के लिए कन्फर्मेटिव टेस्ट तो क्या होता है, स्पुटम कल्चर। ये कैसा टेस्ट होता है, कन्फर्मेटिव। एंड एक टेस्ट करते हैं स्क्रीनिंग टेस्ट, जिसका नाम क्या होता है, कि सर tuberculin test. कौन सा टेस्ट करते हैं, tuberculin test. इसी tuberculin test का, इसी tuberculin test का जो दूसरा नाम होता है, आप उसका नाम क्या पढ़ते हो, मॉन्टेक्स टेस्ट। इसी का दूसरा नाम क्या होता है, मॉन्टेक्स टेस्ट। एंड इसी का एक और नाम होता है, जो ये मॉन्टेक्स टेस्ट था, tuberculin test था, इसका डिस्कवरी किसने किया था, वॉन परक्यूएट ने। किसने किया था, वॉन परक्यूएट ने। तो सर इसके तीन नाम हो गए, पहला तो tuberculin test, दूसरा मॉन्टेक्स टेस्ट एंड तीसरा कौन सा हो गया, वॉन परक्यूएट टेस्ट। ये एक प्रकार का कैसा टेस्ट होता है, कि सर स्क्रीनिंग टेस्ट होता है। कौन सी डिजीज के स्क्रीनिंग के लिए काम में लेते हैं, कि सर टीबी के लिए, टीबी को स्क्रीनिंग करने के लिए काम में लेते हैं। इस tuberculin test में हम क्या करते हैं कि सर पीपीडी लगाते हैं।
क्या लगाते हैं? पीपीडी। पीपीडी बोले तो क्या सर? का sir purified, purified protein derivative, purified protein derivative कितना लगाते हैं? कि सर 0.1 एम एल लगाते हैं। कितना लगाते हैं? 0.1 एम एल लगाते हैं। और ज़िंदगी में याद रखना, जब जब ज़िंदगी में आप 0.1 एम एल का यदि आप डोज लगाओगे तो याद रखना ज़िंदगी में हमेशा रूट क्या होगा, इंट्राडर्मल ही होगा। आई बात समझिएगा सर, जब जब 0.1 एम एल का अमाउंट का डोज लगाएंगे या फिर जब जब इंट्राडर्मल इंजेक्शन हम लगाएंगे तब तब हमेशा हम डर्मिस में कितना एम एल लगाएंगे भर के, ओनली 0.1 एम एल। तो सर पीपीडी लगाएंगे, कितना लगाएंगे? 0.1 एम एल लगाते हैं। एंड कैसे लगाते हैं बोलो, कैसे लगाते हैं? कि सर इंट्राडर्मल लगाते हैं। इंट्राडर्मल तो लगाते हैं, लेकिन सर कहाँ लगाते हैं? कि सर फोर आर्म पे। कहाँ लगाते हैं? फोर आर्म पे। एंड एंटीरियर या पोस्टीरियर? कि सर एंटीरियर फोर आर्म पे लगाते हैं, है ना, आगे की ओर हो एंटीरियर, पीछे की ओर हो पोस्टीरियर। एंड सर इस टेस्ट का हम क्या करते हैं कि सर असेसमेंट करते हैं। आई बात समझ में? तो सर इस टेस्ट का असेसमेंट भी हम करते हैं। बोलो असेसमेंट का आंसर क्या होगा? यदि रेंज में पूछे तो आप लोगों से क्या करना है, 48 से 72 hrs. लेकिन यदि रेंज में नहीं पूछे तो आपका आंसर होना चाहिए क्या, विद इन 72 hrs. तो देख लो आपका पहला इंपॉर्टेंस किसका, 72 hrs का। तो जब 72 hrs का इंपॉर्टेंस के सर जो हम tuberculin test करते हैं, स्क्रीनिंग टेस्ट करते हैं, इस tuberculin test का असेसमेंट भी हम करते हैं। बोलो कितने हावर्स में? कि सर 72 hrs में। तो ये आपका पहला इंपॉर्टेंस। यहीं पे आप लोगों को समझा देता हूँ। बोलो कितने हावर्स में? कि सर 72 hrs में। तो याद रखना 7 में एक बार माइनस करना है, एक बार क्या करना है, प्लस करना है। आई बात समझ में? तो सर यदि 7 में से 2 गए तो कितने बचे, 5। यदि जहाँ जिस साइड पे फोर आर्म पे यदि उसका डायामीटर कितने से कम हो, 5 मिलीमीटर से कम हो, तो बोलो टेस्ट कैसा होगा, कि सर नेगेटिव होगा। आई बात समझ? एंड 7 और 2 9 होते हैं सर, 9 एम एम से डायमीटर ज़्यादा होगा तो बोलो रिजल्ट कैसा होगा, तो सर पॉजिटिव होगा। लेकिन सर यदि रिजल्ट, रिजल्ट 5 से 9 के बीच में हो तो क्या करें, कि सर रिजल्ट 5 से 9 के बीच में हो तो सर ये कैसा हो सकता है, सर सस्पेक्टेड होता है। आई बात समझ में? तो ये 3 क्वेश्चन आप लोगों को और याद होने चाहिए। 5 से कम हो तो टेस्ट नेगेटिव, नौ से ज़्यादा हो तो पॉजिटिव, एंड पाँच से नौ के बीच हो तो कैसा, सस्पेक्टेड है। लेकिन यदि कोई पेशेंट किसका हो, एच आई वी का पेशेंट किसका हो, एच आई वी से इन्फेक्टेड हो, और एच आई वी से इन्फेक्टेड कोई पर्सन होता है तो उसका इम्यून सिस्टम क्या हो जाता है, वीक हो जाता है। तो ऐसे पेशेंट को हम क्या बोलते हैं, इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज, कि उसका इम्यून सिस्टम कॉम्प्रोमाइज करना चालू कर देता है। तो ऐसे पेशेंट में यदि डायामीटर, यदि डायामीटर क्या हो, पाँच से ज़्यादा हो तो रिजल्ट को हम क्या बोलेंगे, सर पॉजिटिव बोलेंगे। तो आप ये चार बातें याद रखना कि सर पहला पाँच से कम हो तो नेगेटिव, दूसरा नौ से ज़्यादा हो तो पॉजिटिव, पाँच और नौ के बीच हो तो सस्पेक्टेड, रिपीट करेंगे, एंड एच I we के साथ पाँच से ज़्यादा हो तो दो चौथी बात याद रखना कैसा होता है, पॉजिटिव। तो सर हमारा 72 hrs का पहला इंपॉर्टेंस क्या हुआ कि सर tuberculin test का असेसमेंट भी कर लेना चाहिए। कितने हावर्स में, 72 hrs में। बोलो यस और नो। चलो अपने दूसरे इंपॉर्टेंस की ओर चलते हैं। आपने पढ़ा होगा हमारा जो हेल्थ केयर डिलीवरी सिस्टम होता है, इसका जो मेन वर्किंग काम करने वाला फंडामेंटल फंक्शनल यूनिट कौन सा होता है, थ्री टायर सिस्टम। इसका मतलब कितने टायर है तो सर तीन टायर है। कितने टायर है, तीन टायर है। और तीन टायर कौन कौन से हैं कि सर पहला सब सेंटर होता है, दूसरा क्या होता है पीएचसी होता है, primary health care centre, and तीसरा कौन सा होता है सीएचसी। बोलो हाँ या ना। तो सर थ्री टायर सिस्टम में तीन एलिमेंट होते हैं, सब सेंटर होता है, पीएचसी होता है, एंड क्या होता है सीएचसी। और ये सभी के सभी शहर में होते हैं, गाँव में, गाँव में होते हैं। इसका मतलब ये कौन से लेवल पे होते हैं, रूरल लेवल पे होते हैं। एंड आप लोगों ने पढ़ा होगा एक चेन के बारे में जिसका नाम क्या होता है, कोल्ड चेन। कोल्ड का मतलब ठंडा ठंडा माहौल हो, चेन का मतलब एक लीनियर प्रोसेस हो। तो सर ये कोल्ड चेन यूज में लिया जाता है किसके स्टोर के लिए, तो सर वैक्सीन के स्टोर के लिए। तो सर ये जो सीएचसी होता है, सीएचसी पे वैक्सीन का प्रिजर्व नहीं करते हैं, पीएचसी पे करते हैं। एंड पीएचसी पर कितने महीने के लिए करते हैं, एक महीने के लिए। कितने महीने के लिए, एक महीने के लिए। जबकि सब सेंटर पे आपको याद रखना है हम कितने हावर्स का इंपॉर्टेंस पढ़ रहे हैं, 72 hrs का। तो सब सेंटर पे भी वैक्सीन का प्रिजर्वेशन बोलो कितने हावर्स रखा जाता है, 72 hrs. तो सर हमारा दूसरा इंपॉर्टेंस हुआ कि सर सब सेंटर पर वैक्सीन को प्रिजर्व रखा जाता है सब सेंटर पे, बोलो कितने हावर्स के लिए, 72 hrs. तो हमारा पहला तो इम्पोर्टेंस था tuberculin test का, tuberculin test का असेसमेंट कर लेना चाहिए विद इन 72 hrs. दूसरा इंपॉर्टेंस हमने पढ़ा क्या, तो सर सब सेंटर पे वैक्सीन को प्रिजर्व रखते हैं कितने हावर्स तक, 72 hrs तक। आओ हमारे तीसरे इंपॉर्टेंस की ओर चले। किसकी इंपॉर्टेंस की ओर? तीसरे इंपॉर्टेंस की ओर। आपने पढ़ा होगा यदि हमारी ज़िंदगी चलानी है तो दो चीज़ चाहिए। बोलो क्या चाहिए? कि सर ओवम चाहिए एंड दूसरा क्या चाहिए? कि सर स्पर्म चाहिए। इन दोनों के बिना दुनिया अधूरी है, दोनों के बिना दुनिया बन ही नहीं सकती। जो ओवम होता है उसका लाइफ स्पान कितना होता है? कि सर चौबीस से अड़तालीस घंटे का लाइफ स्पान होता है। एंड सर जो ये स्पर्म होता है, इस स्पर्म का लाइफ स्पान कितना होता है? कि सर 48 से 72 hrs. आई बात समझ में? एंड देखो ये ओवम एंड स्पर्म दोनों के दोनों कैसे हैं सर? एंड्रोजन है, मतलब कैसे हार्मोन है? सेक्स हार्मोन है। एंड सेक्स हार्मोन के लिए बोलो हमें क्या चाहिए? कि सर कोलेस्ट्रॉल चाहिए। सिंपल सी भाषा में जब जब लोगों की अपनी शादी होती है गाँव में तो शादी होने से पहले भर भर के क्या खिलाते हैं? देसी घी खिलाते हैं। बोलो खिलाते कि नहीं खिलाते? क्या शादी के पहले लड्डू खिलाते हैं, काजू बादाम छुआरे खिलाते, घी के लड्डू बना खिलाते। किस लिए खिलाते हैं? घी कोलेस्ट्रॉल के लिए। कोलेस्ट्रॉल किसके लिए? सेक्स हार्मोन के लिए। बोले तो किस किस के लिए? सर स्पर्म के लिए एंड ओवम के लिए। जो तो देसी घी खाने वाले होते हैं ना, तो उनके 24 घंटे का लाइफ स्पान ज़्यादा हो जाता है, चाहे से ओवम हो चाहे से स्पर्म हो। तो देसी घी आप लोगों के लिए लाभदायक है, जी भर के खाया करो। तो सर ये जो स्पर्म है, स्पर्म का लाइफ स्पान भी कितना होता है? 72 hrs. आई बात समझ में? तो मान लो कोई रेप विक्टिम है, कैसा विक्टिम है? कि सर कोई रेप विक्टिम है, रेप, रेप विक्टिम का यदि हम कौन सा एग्जामिनेशन करते हैं, मेडिकल एग्जामिनेशन करते हैं, तो बताओ किसको देखेंगे? स्पर्म को। लाइफ स्पान कितना है? 72 hrs. तो सर रेप विक्टिम का एग्जामिनेशन भी कर लेना चाहिए, कितने हावर्स में? 72 hrs में, because sperm life span भी कितना होता है? 72 hrs. तो अब तक ने तीन इंपॉर्टेंस पढ़े, किसके? 72 hrs के। तो आप लोगों को ये याद होने चाहिए अब तक तीनों की तीनों, tuberculin test के असेसमेंट के लिए, दूसरा स्पर्म के लाइफ स्पान के लिए, एंड तीसरा हमने पढ़ा किसके बारे में? सब सेंटर पे वैक्सीन के प्रिजर्व रखने के बारे में। आओ चौथे इंपॉर्टेंस की ओर चले। एक मेल है जो कैसा है? आर एच पॉजिटिव है। एक फीमेल है जो कैसी है? आर नेगेटिव है। R negative, R H negative का मतलब, आर एच का मतलब क्या होता है? रिसस। आई बात समझ में? रिसस फैक्टर होता है, रिसस नाम का एक मंकी था, उससे लिए लिया गया है। आरबीसी के चारों ओर रहता है पॉजिटिव एंड नेगेटिव एंटीजन के आधार पे, इसलिए ब्लड ग्रुप किसी का क्या होता है? पॉजिटिव होता है, और किसी का क्या होता है?
नेगेटिव होता है। कौन से फैक्टर की वजह से? आर एच फैक्टर की वजह से, बोले तो रीसस फैक्टर की वजह से। यदि आर एच नेगेटिव वाली मदर यदि क्या हो जाती है सर, प्रेग्नेंट हो जाए, प्रेग्नेंट होने पे उसकी फर्स्ट डिलीवरी तो बोलो कैसी हो जाती है कि सर नॉर्मल हो जाती है। फर्स्ट डिलीवरी कैसी हो जाती है? नॉर्मल हो जाती है। लेकिन सर जैसे ही सेकंड प्रेगनेंसी को कंसीव करेगी तो सर ये आर एच नेगेटिव है, बच्चा कैसा हो सर, आर एच पॉजिटिव हो, तो सर ये पॉजिटिव एंड नेगेटिव आपस में लड़ाई कर बैठेंगे। आई बात समझ में आई? तो सर नेगेटिव एंड पॉजिटिव दोनों के दोनों लड़ाई कर बैठेंगे। ये जो बच्चे का क्या रहेगा, आरबीसी रहेगा, इरिथ्रोसाइट रहेगा, ये क्या हो जाएगा कि सर ब्लास्ट हो जाएगा। तो सर इसी डिजीज को, इसी डिजीज को हम क्या बोलते हैं, हमने बोला आरबीसी क्या हो जाएगा, ब्लास्ट हो जाएगा। आप में होगा, मुझमें होगा कि फीटस में होगा? कि सर फीटस में होगा। तो इस कंडीशन को क्या बोलेंगे, इरिथ्रोब्लास्टोफिटेलिस। तो सर कौन सी कंडीशन अराइज हो गई, इरिथ्रोब्लास्टोफिटेलिस। आई बात समझ में? तो आप लोगों से पूछा जाए आर एच नेगेटिव वाली मदर में सेकंड प्रेगनेंसी के टाइम कौन सी डिजीज देखने को मिलेगी प्रेगनेंसी में, तो सर कौन सी देखने को मिलेगी, इरिथ्रोब्लास्टोफिटेलिस। जब इरिथ्रोब्लास्टोफिटेलिस होगा तो बच्चा रुकेगा कि निकल जाएगा? सर निकल जाएगा, मतलब बोलो क्या हो जाएगा कि सर एबॉर्शन हो जाएगा। और यदि हम आर एच नेगेटिव का असेसमेंट नहीं करें तो सर बार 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 एबॉर्शन होता ही रहेगा, होता ही रहेगा। तो सर बार बार एबॉर्शन होने को हम क्या बोलते हैं, रिकरेंट एबॉर्शन। तो याद रखना रिकरेंट एबॉर्शन का सबसे बड़ा कारण हो सकता है बोलो क्या सर, आर एच नेगेटिव वाली मदर। बोलो हाँ या ना। तो सर ये जो इरिथ्रोब्लास्टोफिटेलिस है, आर एच नेगेटिव वाली जो मदर है, तो सर इसको हम बोलते हैं rh incompatibility. इसको हम क्या बोलते हैं, R H incompatibility, R H incompatibility. तो आपने डिजीज पढ़ी होगी। तो सर rh incompatibility को प्रिवेंट करने के लिए बोलो इसको चलने दे कि प्रिवेंट करें, कि सर प्रिवेंट करो। यदि चलता ही रहेगा चलता ही रहेगा तो रिकरेंट एबॉर्शन होता रहेगा, इरिथ्रोब्लास्टोफिटेलिस वाली डिजीज चलती रहेगी। तो सर हमें इसको क्या करना है, प्रिवेंट करना है। तो प्रिवेंट करना है तो हमें क्या लगाना है, इंजेक्शन लगाना है। कौन सा लगाना है कि sir anti D gamma globulin का। इसका लगाना है एंटी डी गामा ग्लोबुलिन का हमें क्या लगाना है, इंजेक्शन लगाना है। तो आपसे पूछा जाए कि rh incompatibility में आर एच नेगेटिव मदर को रिकरेंट एबॉर्शन से इरिथ्रोब्लास्टोफिटलिस से बचाने के लिए कौन सा इंजेक्शन लगाया जाता है? कि sir anti D gamma globulin लगाया जाता है। तो बताओ प्रेग्नेंट जब पहली डिलीवरी हो जाए, पहली डिलीवरी होने के बाद तो बताओ कितने हावर्स में लगा देते हैं? कि सर ये भी हम लगा देते हैं, बोलो कितने हावर्स में? 72 hrs में। तो सर डिलीवरी के बाद rh incompatibility को प्रिवेंट करने के लिए भी एंटी डी गामा ग्लोबुलिन का इंजेक्शन लगा देना चाहिए विद इन 72 hrs. एंड यहीं पे आप लोगों को बता दिया जाए, यदि डोज पूछी जाए माइक्रोग्राम में तो आपको याद रखना है कितना लगाते हैं, 300 माइक्रोग्राम लगाते हैं। और यदि इंटरनेशनल यूनिट में पूछा जाए तो आपको कितना याद रखना है, 1500 इंटरनेशनल यूनिट लगाया जाता है। हम इसको I am भी लगा सकते हैं और आई वी भी लगा सकते हैं। यदि मैं इसको दो भागों में डिवाइड कर दूं, आई बात समझ में, इसको दो भागों में डिवाइड कर दूं कि सर एंटीपार्टम, कि सर यदि लेबर से पहले भी क्या लगा सकते हैं क्या? दूसरा मैं डिवाइड कर दूं सर पोस्टपार्टम, क्या इसको लेबर के बाद भी लगाते हैं क्या? सर वो तो लगा ही रहे ना डिलीवरी के बाद, तो सर एंटीपार्टम भी लगाते हैं एंड पोस्टपार्टम भी लगाते हैं। एंटीपार्टम यदि आपसे पूछा जाए तो कितने वीक की प्रेगनेंसी पे, 28 से 32 वीक की प्रेगनेंसी में। और याद रखना दोनों का डोज क्या रहेगा सर, सेम रहेगा। दोनों का डोज क्या रहेगा, सेम रहेगा। एंटीपार्टम में भी 300 माइक्रोग्राम लगाएंगे या फिर 1500 international unit and sir postpartum labour के बाद भी हम क्या लगाएंगे, 300 माइक्रोग्राम या फिर 1500 इंटरनेशनल यूनिट। लेकिन 72 hrs का इंपॉर्टेंस आप याद रखना कि सर पोस्टपार्टम लगाते हैं कितने हावर्स में, विद इन 72 hrs. तो देख लो आपका कितना बड़ा इंपॉर्टेंस है किसका, 72 hrs का। तो हमने पहला पढ़ा tuberculin test, दूसरा सब सेंटर, तीसरा स्पर्म का लाइफ स्पान एंड चौथा हमने क्या पढ़ा कि सर rh incompatibility में एंटी डी गामा ग्लोबुलिन का इंजेक्शन लगा देना चाहिए कितने हावर्स में, विद इन 72 hrs में। बोलो हाँ या ना। तो आगे की ओर चलते हैं। एक आदमी क्या लेके जा रहा था, बाइक लेके जा रहा था। कहाँ पे, आसमान में तो ले जाएगा नहीं, रोड पे चला रहा होगा। अब रोड पे गया और पापा की परियां आई और किसके ठोक दी, बाइक वाले के ठोक दी। तो बाइक वाला गिर गया। बोलो बाइक वाले का क्या हो गया, एक्सीडेंट हो गया, है ना। हमने तुम्हें ना देखा, तुमने हमें ना देखा, और क्या हो गया, एक्सीडेंट हो गया। और जैसे एक्सीडेंट हो गए तो बोलो कहाँ के दर्शन हो गए, कि सर इमरजेंसी के दर्शन हो गए। तो तुम सब लोग ड्यूटियाँ किया करो, नहीं तो पापा की परिया तुम्हें ड्यूटियाँ करना सिखा देगी इमरजेंसी में। कैसे कि सर जैसे ही इमरजेंसी में जाएंगे हमें क्या हो गया, रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट हो गया। एंड रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट में सर बोलो किसका फॉर्मेशन होगा, कि सर ओपन वुंड बन जाएगा। एंड जैसे वुंड बनेगा और हम कहाँ जाएंगे, इमरजेंसी में जाएंगे, तो बताओ आप लोगों को पता है किसका इंजेक्शन लगाते हैं, कि सर टीटी का लगाते हैं, पूरी दुनिया ही जानती है। यस, तो मुझे बताओ यदि कोई रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट वाला बंदा यदि आपके पास इमरजेंसी में आता है और आप उसको किसका इंजेक्शन लगाते हो, कि सर टेटनस टॉक्सोइड का लगाते हैं। तो बताओ टेटनस टॉक्सोइड का इंजेक्शन कितने हावर्स में लगा देना चाहिए? कि सर अब तो पूछो ही मत, आपने तो क्लास ही चालू की थी, बोलो कितने हावर्स की? सर 72 hrs. तो सर रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट में टीटी का हम यहाँ पर क्या लगाएंगे सर, इम्यूनोग्लोबिन। क्या लगाएंगे, इम्यूनोग्लोबिन। तो सर टीटी का इम्यूनोग्लोबिन भी लगा देना चाहिए, बोलो कितने हावर्स में, 72 hrs में। दूसरा, यहीं पे हमने एक बात और बोली, ये जो टिटनस है इसका हमने क्या सोचा कि सर वुंड बना, तो इस वुंड को क्लीन करने के लिए आप कौन सा सॉल्यूशन काम में लेते हो? याद रखना हमेशा काम में लेते हैं कौन सा, एच टू ओ टू। हमेशा एच टू ओ टू ही काम में लेते हैं। क्यों? आप लोगों ने फंडामेंटल में पढ़ाया होगा, केमिस्ट्री में पढ़ा होगा, एच टू ओ टू को तोड़े तो कैसा होगा कि सर तोड़ेंगे तो दो भागों में बढ़ जाएगा, लो एक एच टू ओ पानी एंड दूसरा ऑक्सीजन। यदि आपने कभी एच टू ओ टू का सॉल्यूशन कभी देखा हो, जैसे उसको वुंड पे डालते हैं पानी पानी बहता है और झाग ही झाग हो जाते हैं, बुलबुले बुलबुले हो जाते हैं। क्यों कि सर एक एक्स्ट्रा ऑक्सीजन निकलती है, ऑक्सीडेशन करवाता है। इसका मतलब ऑक्सीजन ज़्यादा कि कम? कि सर ज़्यादा होता है। इसका मतलब सर वे बैक्टीरिया जो ऑक्सीजन में ग्रो नहीं कर पाएंगे, क्या वो एच टू ओ टू को सॉल्यूशन में मारे जाएंगे? हाँ सर, इसीलिए वे बैक्टीरिया जो ऑक्सीजन की प्रेजेंस में जीते हैं उसे हम क्या बोलते हैं, एरोबिक बैक्टीरिया। एंड जो ऑक्सीजन की एब्सेंस में जीते हैं उसे हम क्या बोलते हैं, एनेरोबिक बैक्टीरिया। तो मुझे बताओ ये टेटनस टॉक्सोइड का जो बैक्टीरिया क्लोस्ट्रीडियम टेटेनी एरोबिक है कि एनेरोबिक? तो याद रखना ये कैसा होता है कि सर एनारोबिक होता है, ऑक्सीजन की प्रेजेंस में ग्रो करता है। तो जैसे ऑक्सीजन की प्रेजेंस होगी ये बोलो क्या हो जाएगा कि सर मारा जाएगा। इसीलिए टेटनस में जब जब वुंड बनता है, ओपन वुंड बनता है, हमेशा एक ही सॉल्यूशन काम में लेते हैं, बोलो क्या, H two O two hydrogen peroxide. आओ आगे की ओर चलते हैं।
आपने सुना होगा एक डिजीज है जिसका नाम होता है चिकन पॉक्स। सुना है क्या नहीं सुना? छोटी माता बड़ी माता तो सुना ही होगा ना आप लोगों ने। तो ये चिकन पॉक्स छोटी माता है कि बड़ी माता, ये बताओ। हैं चिकन पॉक्स तो छोटी माता small pox and chicken pox. Pox का मतलब क्या होता है कि जो रेसेस आए, आई बात समझ में? तो चिकन पॉक्स में क्या आते हैं? रेसेज आते हैं। लेकिन sir C for chicken pox में रेसेज कहाँ से चालू होते हैं? कि सर चेस्ट से चालू होते हैं। एंड सी फोर कैसा बनाए रखते हैं? चिकना चिकना बनाए रखते हैं। आई बात समझ? मतलब ये क्या नहीं छोड़ के जाते, स्कार कैसे होते हैं? एब्सेंट होते हैं। लेकिन आप लोगों ने एक हमारा फेवरेट एक्टर देखा होगा जिसका नाम क्या है? ओमपुरी। और ओमपुरी के जैसे चेहरे को देखते हैं उसके चेहरे पे ऐसे नजर आता है कि क्या प्रेजेंट है, स्कार स्कार स्कार। इसका मतलब सर एस फॉर स्कार छोड़ जाए मतलब कौन सा पॉक्स कहलाए? स्मॉल पॉक्स। और स्मॉल का मतलब छोटा, और छोटा बच्चा कहाँ पे आपके चढ़ के रहता है? कि सर सर पे चढ़ा लेते हैं। तो sir S for small pox में जो आपके रेसेज निकलेंगे, पॉक्स निकलेंगे, कहाँ से निकलेंगे? कि सर सर से चालू होंगे, हेड से, फेस से, नेक से। चिकन पॉक्स में कहाँ से चालू होंगे? सर चेस्ट से। जो चिकन पॉक्स होता है, इस चिकन पॉक्स का दूसरा नाम होता है वेरिसेला, क्योंकि इसका पॉजिटिव ऑर्गेनिज्म क्या होता है? वेरिसेला जोस्टर। आई बात समझ में? जबकि इस स्मॉल पॉक्स का दूसरा नाम क्या होता है? वेरियोला, बिकॉज इसका वायरस कौन सा होता है? वेरियोला वायरस। आई बात समझ में? तो सर ये chicken pox and small pox अपने आप ठीक होने वाली बीमारी है, इनकी कोई दवाई नहीं दी नहीं जाती। बस अभी तो देख लो, आप लोगों के बासुड़ा आने वाला है, मतलब कौन सी माता जी आने वाली है? शीतला माता आने वाली है। पकवान बनाएंगे, सुबह सुबह उठेंगे और चलो शीतला माता की पूजा करने। शीतला माता भी पहले और देवियों की तरफ बहुत सुंदर हुआ करती थी, लेकिन नालायक को ये जो तुम्हारे रेसेज बनते हैं, गुमड़े बनते हैं, ये गुमड़े ले लेके, गुमड़े ले लेके लो, ये गुमड़े जैसी हो गई। तो जो पत्थर की मूर्ति आपको गुमड़े वाली दिखती है वह कौन सी माता होती है? वह शीतला माता ही तो होती है। तो हम सोचते हैं कि शीतला माता अपनी बीमारियां हर लेती है, लेकिन सर परमानेंट एंटीबॉडी का फॉर्मेशन हो जाता है तो कभी चिकन पॉक्स स्मॉल पॉक्स नहीं होते। लेकिन ज़िंदगी में कभी दोबारा चिकन पॉक्स हो जाता है तो उसे उसका मोस्ट कॉमन कॉम्प्लिकेशन भी होता है, तो उसे बोलते हैं हर्पीज जोस्टर बोलते हैं। उसे हम क्या बोलते हैं? Herpes zoster. तो सर जब हर्पीज जोस्टर हो जाए, दोबारा हो जाए, तो सर इस चिकन पॉक्स का हम क्या लगाते हैं? सर चिकन पॉक्स का हम लगाते हैं सर इम्यूनोग्लोबिन। कौन सा इम्यूनोग्लोबिन का? सर वेरीसेला का इम्यूनोग्लोबिन भी लगाते हैं। तो सर वेरीसेला का इम्यूनोग्लोबिन भी लगा देना चाहिए। बोलो कितने हावर्स में? 72 hrs में। सर चिकन पॉक्स हो जाए तो ठीक, लेकिन बाद में दोबारा से हो जाए तो बहुत खतरनाक होता है, बहुत ज़्यादा सीवियर पेन होता है। ये पहले वेरिसेला जोस्टर कहलाता है, बाद में हर्पीज जोस्टर कहलाता है। It is herpes zoster is the most common late complication of chicken pox. Nerve ending के अंदर जमा हो जाता है, बहुत सीवियर पेन होता है। तो सर वेरिसेला का इम्यूनोग्लोबिन लगाते हैं, कितने हावर्स में लगा देना चाहिए? 72 hrs में। तो अब तक देख लो हमने कितने सारे 72 hrs के इम्पोर्टेंस पढ़े, है ना। तो आप लोग ये भी याद रखना इन दोनों के बारे में। शीतला माता को याद रखना, आने वाली है शीतला माता, पकवान खाएंगे बिल्कुल धाप धाप के, है ना। कुछ लोग रात को चुरा के खा लेंगे, घर वाले सो जाएंगे तो चुपके से। आओ अगले इम्पोर्टेंस की ओर चलते हैं। कोई चुरा के नहीं खाए, नहीं शीतला माता नाराज हो गई ना तो गुमड़े निकाल देगी तुम्हारे। तो आओ अगले इम्पोर्टेंस की ओर चलते हैं। बोलो आप और हम क्या हैं? बोलो क्या प्रोवाइड करते हो? कि सर हेल्थ केयर करते हैं प्रोवाइड। तो हम क्या है? हेल्थ केयर प्रोवाइडर। और हेल्थ केयर प्रोवाइडर इसका मतलब तुम लोग तो खतरों के खिलाड़ी हो, खतरों के खिलाड़ी। खतरों के खिलाड़ी मतलब आप रोज चीर फाड़ से खेलते हो, मतलब किससे खेलते हो? नीडल से। और आप लोग लड़के गए घर से, इंजेक्शन लगाना था मरीज को, लगा लेते हो किसको? खुद को। और जैसे खुद को लगा लेंगे तो बोलो क्या हो जाएगी? इंजरी। एंड यही क्या कहलाता आपका? नीडल प्रिक इंजरी। आई बात समझ में? Needle prick injury. Needle prick injury क्यों हुई? मैंने बोला घर से लड़के गए, इंजेक्शन लगाना था मरीज को, लगा लिया खुद को, या फिर हम रीकेप कर रहे थे, रीकेप सही से नहीं कर पाए। इसका मतलब हमने हैंडल उसको क्या नहीं किया कि सर प्रॉपर हैंडल नहीं किया, हमने क्या किया? इम्प्रॉपर हैंडलिंग किया। तो सर नीडल प्रिक इंजरी का सबसे बड़ा कारण क्या होता है? इम्प्रॉपर हैंडलिंग करना। एंड नीडल प्रिक इंजरी सबसे ज़्यादा कब होती है? कि सर रीकेप करने के टाइम होती है। कब होती है? रीकेप करने के टाइम होती है। एंड सबसे ज़्यादा कौन से प्रोसीजर में होती है? को सर ब्लड ग्लूकोज के असेसमेंट के टाइम सबसे ज़्यादा नीडल प्रिक इंजरी देखने को मिलती है।
तो सर यदि किसी को नीडल प्रिक इंजरी हो जाए तो क्या किया जाए? तो सर यदि किसी को नीडल प्रिक इंजरी हो जाती है तो उस हर बंदे को हम क्या खिलाते हैं कि सर ए आर टी का प्रोफाइलेक्सिस चालू कर देते हैं। मतलब हम सोचते हैं कि वह पेशेंट किसके लिए प्रोन हो सकता है, एच आई वी के लिए। तो एच I V AIDS से प्रिवेंट करने के लिए ए आर टी थेरेपी बोले तो एंटी रिट्रोवायरल थेरेपी चालू कर देते हैं प्रोफाइलेक्सिस। तो आपसे पूछा जाए नीडल प्रिक इंजरी में ए आर टी प्रोफाइलेक्सिस भी कितने हावर्स में चालू कर देनी चाहिए? तो लो सर अब क्या बार बार बोलना, बार बार मत बोलो, अब तो समझ चुके, बोलो कितने हावर्स में, विद इन 72 hrs में। एंड आप लोगों के लिए दो बात और, यदि किसी को नीडल प्रिक की इंजरी हो जाती है तो आप लोगों को एक महीने की छुट्टी मिलती है पूरी पूरी पैसों के साथ। एंड क्योंकि एक महीनों तक क्या खानी पड़ती है, ये ए आर टी थेरेपी खानी पड़ती है। आई बात समझ में? एंड कितनी ड्रग का रेजिमेंट देते हैं, जैसा तीन ड्रग का रेजिमेंट देते हैं। कॉम्बिनेशन क्या होता है, टू प्लस वन का। दो तो कोई सी भी ड्रग होगी, लेकिन एक हमेशा कौन सा इनहिबिटर देते हैं, प्रोटीएज इनहिबिटर देते ही देते हैं। पढ़ाऊंगा आपको एच आई वी का साइकिल। एच आई वी का साइकिल कुछ भी नहीं है, दो सिम की कहानी होगी। कितनी सिम होगी? दो सिम होगी। और दो सिम कौन रखती है? लड़की रखती है, है ना। एक तो घर वालों से बात करने के लिए और दूसरा तुम लोग समझ गए हो। तो दो सिम की कहानी होती है, दो भाइयों की कहानी होती है, और भाइयों का भी कहना नहीं माने तो लास्ट में कौन खड़ा रहेगा? पापा खड़े रहेंगे। तो सर ये एच आई वी साइकिल है, दो सिम की कहानी, दो भाइयों की कहानी। दो भाइयों को खड़ा कर देंगे सिम तोड़ने के बाद, है ना, कि तू ध्यान रखना तेरी बहन चिट्ठी पत्री ना फेंक दे छत से, और दूसरे भाई को बोलेंगे कि तू भी खड़ा रहना। और लास्ट में जब किसी का कहना नहीं माने तो पापा खड़ा रहेगा। तो प्रोटीज इनहिबिटर पापा सबसे लास्ट में तगड़ा यही होगा। तो सबसे पोटेंट ड्रग यही होती है, कौन सी? Protease inhibitor drug. तो आप लोग याद रखना नीडल प्रिक इंजरी में भी ए आर टी प्रोफाइलेक्सिस चालू कर देना चाहिए विद इन 72 hrs. तो आप लोगों को अब तक हमने क्या क्या पढ़ा कि सर इस 72 hrs का इम्पोर्टेंस पढ़ा उस tuberculin test में, सर इस A R T prophylaxis therapy में, स्पर्म के लाइफ स्पान में, एंड सर सब सेंटर पे वैक्सीन प्रिजर्व किया जाता है उसके बारे में, सर rh incompatibility में एंटी डी गामा ग्लोबुलिन के बारे में, और हमने क्या पढ़ा सर वेरीसेला के इम्यूनोग्लोबिन के बारे में, सर टिटनस का इम्यूनोग्लोबिन दिया जाता है उसके बारे में। तो देख लो 72 hour, 72 hour, 72 hour, मतलब ये 72 hrs एक प्रकार से बहुत ही ज़्यादा मोस्ट इम्पोर्टेंट होने वाला है। तो आप लोग क्या ये याद रख लोगे क्या?
याद नहीं रखोगे तो करना पड़ेगा। आई बात समझ में? सत्तर हज़ार चाहिए तुम लोगों को महीने के, तो तुम्हारा आईक्यू लेवल भी कितने से ज़्यादा करना पड़ेगा भाई लोगों? सत्तर से ज़्यादा करना पड़ेगा। यदि सत्तर से कम तुम्हारा आईक्यू लेवल है, सत्तर से कम है, इसका मतलब तुम क्या हो? एम आर हो, बोले तो मेंटली रिटार्ड हो। तो आप लोगों को इस सत्तर हज़ार के लिए आईक्यू लेवल सत्तर से ज़्यादा बनाना ही पड़ेगा। आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों, वरना तुम भी तरसो नौकरी के लिए और घर वाले भी तरसे हैं अपनी बहू के लिए। तो आप लोग देख लो, पढ़ना है तो आपको सत्तर से ज़्यादा आईक्यू लेवल बनाना ही पड़ेगा। तो all in all good bye, सलाम, नमस्ते। आप लाइक कीजिए, आप शेयर कीजिए, आप सब्सक्राइब कीजिए, आप कमेंट कीजिए। जो टॉपिक आपको समझ में नहीं आता आप उसको कमेंट में डालिए, अगली क्लास उसी टॉपिक की हो जाएगी। तो आप पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। Good night, good morning, good evening, सलाम, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ इसी जोश के साथ। तब तक सलाम, नमस्ते।